तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung galaxy में जिसमें one U I three one का अपडेट आ चुका है दोस्तों। उनके मोबाइल में जो क्यूआर कोड होता है या बोल सकते हैं QR Code Scanner या रीडर होता है, वो पूरी तरह से नया चेंज हो गया है। उसका लेआउट को पूरा चेंज कर दिया गया है और उसकी वर्किंग को बहुत ही अच्छा, काफ़ी अच्छा कर दिया गया है। पहले अगर आप किसी क्यूआर कोड पर अगर स्कैन करते थे उस क्यू आर पुराने वाले क्यूआर कोड पर तो कुछ नहीं होता था, ज़्यादा कुछ ऑप्शन नहीं आते थे। बट अब आपको यहाँ पर क्या होगा, अगर आप कोई क्यूआर कोड स्कैन करते हैं वो डायरेक्ट आपको बता देगा कि ये वाला क्यूआर कोड इस ऐप को सपोर्ट करता है, तो डायरेक्ट आपको वहाँ पर एक्सेस भी देगा। कैसे इसको यूज़ करेंगे, कैसे वर्क करेंगे, तो आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको देखो यहाँ पर आप दो तरीके से क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से उसको ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे, नोटिफिकेशन पैनल में या बोल सकते हैं क्विक पैनल में आपको एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम है स्कैन, स्कैन क्यूआर कोड। अगर आपको यहाँ नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ से इसको स्वाइप करके देख लेना, आपको कहीं भी ये मिल जाएगा। आपको इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर नया लेआउट, लेआउट आ गया जो कि पहले नहीं आता था, पहले ये सिंपल आता था। यहाँ पर आप तीन दो तरीके से यहाँ पर स्कैन कर सकते हैं, एक तो डायरेक्टली यहाँ पर, और यहाँ पर अगर आपने कोई फ़ोटो को क्लिक करके रखा हुआ, लाइक मैंने यहाँ पर फोटो को क्लिक कर रखा है, मैंने यहाँ पर आके उसको डन कर दिया। डन करूँगा तो ऑटोमेटिक देखेंगे इसने स्कैन कर लिया है। और आपको यहाँ पर दो ऑप्शन बोलेगा, कॉपी और ओपन इन ब्राउजर। जैसे ही आप इस पर ओपन इन ब्राउजर भी करेंगे तो ऑटोमेटिक बता देगा भैया ये व्हाट्सअप का है, तो आप व्हाट्सअप पे इसको डायरेक्ट इसको एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप चाहें तो इसको क्रॉप कर लीजिए, अगर क्रॉप भी नहीं करेंगे तो भी वो ऑटोमेटिक उसको एक्सेस कर लेगा। आप देखेंगे ऑटोमेटिक यहाँ पर उसको एक्सेस कर लिया है और ये बता देगा ये वाली ऐप सारी सपोर्ट करती हैं। तो बहुत ही शानदार ये मुझे फीचर लगा। मैंने जितने भी यहाँ पर हैं अभी देखेंगे, मैंने आपको और बता देता हूँ। अब मैंने यहाँ पर ये इंस्टाग्राम का है, इंस्टाग्राम का भी है तो ऑटोमेटिक वो डिटेक्ट कर लेगा कहाँ क्यूआर कोड है और ये कहाँ पर है, आपको तुरंत ही खुद ही बता देगा। आपको खुद ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। लाइक कैसे मैंने यहाँ पर गया, मैंने इसको स्कैन करा, जैसे स्कैन करा वो आपको बता देगा नीचे कि भैया ये डायरेक्ट खोल ही लिया, बताया भी नहीं उसने कहा सिंगल ऐप है, उसने वहाँ डायरेक्ट ही पहुँच गया। तो बहुत ही शानदार फीचर है। और अगर आप किसी को डायरेक्ट स्कैन करते हैं यहाँ पर, मैं वो भी बता देता हूँ। मान लीजिए आपने यहाँ से उसको स्वैप करा और उसको स्कैनिंग पे खोल लिया, तो जैसे ही मैंने यहाँ स्कैनिंग पे खोल लिया तो आप देखेंगे इजीली ये डिटेक्ट कर लेगा और सेम वही बताएगा जैसे कि आपने फ़ोटो खींच के कर रहे थे, और सेम जैसे कि आप स्कैन भी करेंगे दोनों में सेम काम करेगा। और अगर आप यहाँ पर फ़ोटो पे भी जाएंगे, डायरेक्ट कैमरे पे भी जाएंगे तो भी ये सेम वैसा ही वर्क करने वाला है, जो कि पहले वर्क नहीं करता था। पहले इसका वर्क लेआउट अलग था। अब जैसे ही जैसे ही मैंने यहाँ पर आ गया हूँ, अभी भी आपको बता देगा वेब पेज है। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा सेम जो वहाँ पर बता रहा था सेम बताएगा। अगर आपका कैमरे पे वर्क नहीं कर रहा है डायरेक्ट, तो कैमरे वर्क करने के लिए आपको जाना होगा सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर स्कैन क्यूआर कोड को ऑप्शन को इनेबल करना होगा, तो आपका यहाँ पर वर्क करने लग जाए। तो दोस्तों यही नया फीचर था जो कि मुझे लगा बहुत ही बेस्ट फीचर, जो कि इससे पहले वाला जो क्यूआर Code Scanner था वो इतना अच्छा वर्क नहीं करता था, या कहा जाए इतना अच्छा तो करता ही नहीं था, क्योंकि उसको पता ही नहीं चलता था कौन सी ऐप के लिए। लाइक अभी देख रहे हैं आप, जैसे मैंने यहाँ पर ये गूगल पे वाला करा, ये गूगल पे वाला मैंने उसको यहाँ से शॉर्ट कर लिया और उसको यहाँ से डन कर दिया। जैसे ही मैंने डन करा वो ऑटोमेटिक बता देगा आपके पास यहाँ यूपीआई की कितनी ऐप सपोर्टेड है, उसने ऑटोमेटिक आपको फाइन कर लिया है जो कि पहले नहीं कर पाता था। ये लेटेस्ट अपडेट में आया दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वाला पहले फीचर्स पता था या नहीं था। अगर नहीं पता था तो आपको ये फीचर कैसा लगा। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी तो वो डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।